आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं किसी भी वेडिंग फ़ोटो को अगर रिटच करना हो, Photo Finishing करना हो, किस तरीके से कर सकते हैं। इस ट्यूटोरियल में हम बेसिक बताने वाले हैं, इसमें एडवांस कुछ भी नहीं बताएंगे। तो जो अभी अभी Photoshop सीखना स्टार्ट किए हैं उनके लिए ये वीडियो बेस्ट होगा। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। और अगर आपको Photoshop में कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे डिस्प्ले पे जो फोटो दिख रहा है इसका हम सबसे पहले एक कॉपी बनाएंगे कंट्रोल जे प्रेस करके। ये आपको बनाने का ज़रूरत नहीं है, हम बाद में इसको आफ्टर बिफोर दिखाने के लिए एक कॉपी बनाए हैं। तो इसका एक कॉपी बना लिए। उसके बाद कीबोर्ड के बटन से आपको कंट्रोल एम प्रेस करना है, कर्व खोलना है। कंट्रोल एम या फिर इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ से कर्व ऑप्शन ओपन कर लें। कर्व ऑप्शन ओपन कर लिए और यहाँ से कर्व को हम थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे। यहाँ से पैराग्राफ जो है यहाँ से हम थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे तो इसमें लाइट थोड़ा सा आ जाएगा। ठीक है, इसमें लाइट आ गया थोड़ा सा, इसको ओके कर लेंगे। अब देखिए कीबोर्ड के बटन से आप कंट्रोल एल प्रेस कीजिए फटाफट से। कंट्रोल एल से लेवल ऑन हो जाएगा या फिर इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ से देखिए लेवल है, इसके बगल में शॉर्टकट की लिखा होता है। इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, कुछ कुछ जो मेन टॉपिक है उसका शॉर्टकट की यहाँ पे लिखा हुआ है। जैसे देख रहे हैं यहाँ पे कंट्रोल एल है, शिफ्ट कंट्रोल एल है, तो इस तरीके से शॉर्टकट जो मुख्य चीज़ है उसका लिखा होता है। तो यहाँ पे लेवल ऑन कर लेंगे। लेवल ऑन करने के बाद यहाँ जो पैराग्राफ दिख रहा है इसको ध्यान से देखिएगा, ये यहाँ से ये ऊपर की ओर गया हुआ है तो हम इसको थोड़ा सा पकड़ेंगे और जहाँ तक ऊपर गया वहाँ पे लाके छोड़ देंगे। उसके आगे अगर हम करेंगे तो फोटो में थोड़ा सा ओवरलाइट हो जाएगा। तो इतना ही हम लेके जाएंगे। बीच वाला जो दिख रहा है बीच वाले को हम थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे और शैडो को हम थोड़ा सा कम कर लेंगे। बस ओके कर लीजिए। यहाँ से इतना काम इसका ख़त्म हो गया। अब देखिए फोटो तो मेरा लगभग लगभग लाइट मेंटेन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले फोटो मेरा ऐसा था और अभी ऐसा है। लेकिन इसमें प्लस पॉइंट क्या है कि आप देख रहे होंगे कि फोटो पूरी तरीके से पीला है। पीला है तो ये एक टोन, ये पीला को कैसे ख़त्म करेंगे? इसमें तो पीला टोन है, तो पीला टोन को हम अगर रिमूव करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं। तो इसके पीछे वाले वीडियो में भी हम इसके लिए हम बात किए थे, अगर नहीं देखे हैं वो वीडियो तो जाके पीछे देखिए। तो ये येलो टोन को जब हटाना है तो आप कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल बी प्रेस करेंगे तो कलर बैलेंस खुलेगा। कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल बी प्रेस कीजिए या फिर इमेज में आइए, एडजस्ट में जाइए और यहाँ पे देखिएगा कि आपको मिल जाएगा आ, कलर बैलेंस का ऑप्शन, उसके बगल में शॉर्टकट की लिखा हुआ है। तो ये आ, कलर बैलेंस खुल गया। कलर बैलेंस खुलने के बाद आपको यहाँ से हाईलाइट पे क्लिक कर लेना है, यहाँ पे हाईलाइट पे क्लिक कर लेना है और यहाँ देखिए येलो है और ब्लू है। तो येलो को जब भी अगर आपको माइनस करना हो, ख़त्म करना हो तो उसको ब्लू के तरफ लेके जाएंगे। तो ये देखिए हम यहाँ से इसे ब्लू के तरफ लेके जाते हैं तो येलो टोन मेरा जो है बिल्कुल ख़त्म हो गया है। ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन हम बताते हैं क्या है। अब हम इसका दूसरा तरीका बताते हैं। कंट्रोल एल प्रेस कीजिए, कीबोर्ड के बटन से हमने कंट्रोल एल प्रेस किया। उसके बाद ये लेवल आ गया। लेवल में चैनल पे आरजीबी लिखा हुआ है, तो आरजीबी पे क्लिक करेंगे तो ये चार ऑप्शन हो मिलेगा, आरजीबी, रेड, ग्रीन, ब्लू। तो अगर आपको पीला टोन को ख़त्म करना है तो आपको ब्लू यूज करना पड़ेगा। यहाँ से हमने ब्लू लिया। ब्लू लेने के बाद आप बीच वाला जो ये दिख रहा है इसको आप थोड़ा सा आगे की ओर लेके जाएंगे तो पूरा जो येलो टोन था वो लगभग लगभग सब खत्म हो जाएगा। अब यहाँ से ओके कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे फोटो, पहले मेरा फोटो ऐसा था और अभी ऐसा है। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। इतना काम कर लिए। अब बारी आता है इस पे ब्रश यूज करने का। ब्रश किस तरीके से यूज करते हैं वो चीज को आप ध्यान से देखें। यहां से सबसे पहले तो आप कलर पिक कर लें। फेस में जहां पे सबसे अच्छा कलर आपको दिख रहा होगा वहां से कलर को आप पिक कर लें। देखिए इस तरीके के, जैसे हमने यहाँ पे मेरा कलर थोड़ा ठीक ठाक लग रहा था तो हम यहाँ से पिक कर लिए और इसको ओके किए तो ये कलर मेरा पिक हो गया। अब यहाँ से हमको लेना है ब्रश टूल या कीबोर्ड के बटन से सिर्फ सिंगल बी प्रेस कीजिएगा तो इस वाले ऑप्शन पे आ जाइएगा। ये ठीक है। ये जो राउंड दिख रहा है, ये राउंड को अगर आपको बड़ा छोटा करना है तो माउस के बटन से आप अपोजिट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिएगा कि इस तरीके से कम और ज़्यादा करने का दिया हुआ है। तो इसे हम जितना आ, फोटो को सबसे पहले जूम कर लेना है, ठीक है। ब्रश टूल हमने ले लिया। यहाँ मोड नॉर्मल रखिएगा और ओपासिटी फ्लो को आप लगभग 20-22 के जैसे आपको दिखाते हैं। अगर हम इसको फुल कर दिया और जब पेंट करेंगे तो ये देखिए किस तरीके से पेंट होगा। तो इतना हमें नहीं करना है, हमको क्या करना है, यहाँ से आप 20 के आसपास रख लीजिए ओपासिटी को, 20-22 बहुत है। और इसको फ्लो को भी आप उतना ही रख लीजिए।
20, 21, 22, 25 तक आप रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसे फोटो को जूम करके आप थोड़ा सा इसको इस तरीके से फोटो पे जहाँ जहाँ आपको डार्क ज़्यादा दिख रहा है वहाँ पे आप थोड़ा सा इसे चला ले इस तरीके से। ये देखिए मेरा फोटो पे हल्का हल्का सा पेंट दिख रहा होगा। तो इस तरीके से आप भी पेंट कर लें। पेंट करने के बाद आप अब इसमें हम फिल्टर का यूज करेंगे। अगर आपके पास फिल्टर नहीं है तो हमारे पीछे वाले वीडियो में देखिए, उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट हमने एक फिल्टर दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से आप फिल्टर में जाएं, इमेजेटिक्स में जाएं और पोर्ट्रेचर का यूज करें। पोर्ट्रेचर पे क्लिक करें और इंटर प्रेस करें तो फोटो थोड़ा सा स्मूथ हो जाएगा, फेस में थोड़ा सा स्मूथनेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं आफ्टर बिफोर, पहले फ़ोटो मेरा इस तरीके का था और अभी ऐसा है। तो देख सकते हैं कि फ़ोटो मेरा बिल्कुल स्मूथ हो चुका है इस तरीके से। अब देखिए इतना काम हो गया। अब देखिए इसमें तो हमने फिल्टर का भी यूज कर लिया। अब इसमें हम सेलेक्टिव कलर का यूज करेंगे। सेलेक्टिव कलर ऑन होता है अल्ट आई ए एस से, इसका शॉर्टकट की होता है अल्ट आई ए एस, या फिर आप कीबोर्ड सॉरी मेनू से जाएं, इमेज में, एडजस्ट में, और यहाँ देखिए सेलेक्टिव कलर दिया हुआ है। सेलेक्टिव कलर को ओपन कर लें। इसके बाद यहाँ से चैनल पे जो कलर दिया हुआ है, कलर को आप सबसे पहले येलो कलर को सेलेक्ट करेंगे। येलो कलर को सेलेक्ट कीजिए और सबसे नीचे जो ब्लैक लिखा हुआ है उसको आप इधर माइनस के तरफ लेके जाएंगे, इतना लेके चले जाइए। उसके बाद आपको यहाँ से रेड यूज करना है। रेड को आप थोड़ा सा बढ़ा लेंगे यहाँ से, इस तरीके से आप बढ़ाइए रेड को, तो जहाँ जहाँ रेड दिख रहा है वो थोड़ा सा डीप हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से ब्लैक को लेना है, ब्लैक को ले लीजिए आप, यहाँ से थोड़ा सा कम कर लीजिए ब्लैक को, ओके। अब देख सकते हैं फोटो मेरा कितना चेंज हुआ, फोटो आफ्टर बिफोर आपके सामने है, देख सकते हैं फोटो में कितना चेंजेस हुआ है। अब देखिए इसमें क्या करना है, आपको अगर ब्राइटनेस करना है और कंट्रास्ट बढ़ाना है तो उसका शॉर्टकट की होता है alt I A C. Alt I A C आप ध्यान में रखिएगा या याद कर लीजिए या कॉपी में लिख लीजिए। लेकिन इसका शॉर्टकट की के अलावा अगर आप मेनू के द्वारा जाना चाहते हैं तो इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे देखिएगा ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट लिख के एक ऑप्शन दिया हुआ है। ये ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट है। हमारे फोटो में लगभग ब्राइटनेस कंट्रास्ट सब ठीक है, लेकिन हो सकता है आपके फोटो में कुछ डैमेज हो तो आप यहाँ से उसको एडजस्ट कर ले, ले सकते हैं, इसीलिए हमने इस ऑप्शन का यूज किया।
ब्राइटनेस है, यहाँ से आप फोटो में ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं। देखिए इस तरीके से जितना बढ़ाना है आपको बढ़ा सकते हैं। तो अपने फोटो के अनुसार इसमें ब्राइटनेस बढ़ाइए। कंट्रास्ट को हमने लगभग लगभग इतना बढ़ा दिए हैं आठ परसेंट के आसपास, लेकिन इतना का ज़रूरत नहीं है, हम इस यहाँ से थोड़ा सा कम कर लेंगे। ओके, तो फाइनली ये मेरा फोटो रिटच होके आ गया है हमारे सामने। अब हम आपको आफ्टर बिफोर दिखा देते हैं। पहले मेरा फोटो इस तरीके का था और अभी ऐसा है। तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिएगा। और अगर Photoshop में कुछ भी सीखना हो, कुछ भी जानकारी लेना हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने ज़रूर लेके आएंगे। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।